हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। तो उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए हम लोग क्या पढ़ रहे थे, mensuration पढ़ रहे थे, उसी को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। और mensuration में आपका एक टॉपिक छूटा था, वो है आपका सर्कल, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, वृत्त। तो आज जो है हम लोग जो है वृत्त को पूरी बेसिक के साथ, पूरी बेसिक के साथ जो है हम लोग पढ़ेंगे और पूरा कंप्लीट जो है यही वीडियो में लगभग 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 क्या पूरी कंप्लीट जो है हमको कंप्लीट इसमें करना है, ठीक है। अर्थात तो वृत्त से संबंधित जो भी आपका कॉन्सेप्ट बनता है, पूरी पूरी कॉन्सेप्ट जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, सर्कल। तो सबसे पहले हेडिंग तो लगा चुके हैं हम लोग सर्कल। अब देखिए सर्कल, सबसे पहले एक सर्कल बना लेते हैं। क्या बना लिए, सर्कल एक बना लिए। अब देखिए सर्कल मान लेते कि एक, एक सर्कल है, सर्कल है कि नहीं, अर्थात एक वृत्त है आपका ये। अब इस सर्कल का जो है सेंटर मान लेते हैं कि वो है, सेंटर आपका क्या है, वो है, और जो आपका वो है, ठीक है, वो है, और जो बीचों बीच जो आपका डिवाइड करेगा वो आपका क्या हो जाता है, तो आप बताएँगे वो आपका व्यास होता है, होता है कि नहीं। ये आपका क्या हो जाएगा, नाम दे दिया इसका अगर ये बी, तो ये बी आपका क्या हो जाएगा, तो आप बताएँगे ये बी जो हो जाएगा वो मेरा व्यास हो जाएगा। अभी तक बस एक सर्कल बनाए हैं, उसका सेंटर लिए हैं वो, और बोले जो बीचों बीच जो उसको डिवाइड करता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। क्या कहते हैं, व्यास। अर्थात आपका यहाँ व्यास क्या हो जाएगा, तो आप बताएँगे ये यहाँ जो आपका व्यास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे व्यास आपका हो जाएगा ये बी, कितना हो जाएगा आपका ये बी। अब आगे देखिए, आपको पता होगा कि व्यास का आधा ही होता है मेरा क्या, रेडियस। व्यास का आधा आपका क्या होता है, रेडियस। तो इसको भी आप लिख लीजिए कि व्यास के आधा अगर रेडियस होता है तो यहाँ आपका रेडियस क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ कि अगर हम इसको वो से अगर बी लेते हैं तो यहाँ भी ये भी तो आपका एक रेडियस हो गया, और यहाँ से वो से ए लेंगे तो ये भी आपका एक रेडियस होगा। अर्थात दो रेडियस के बराबर क्या होता है मेरा, व्यास होता है। अर्थात दो रेडियस इक्वल टू क्या होता है, टू आर इक्वल टू क्या होता है, व्यास होता है। तो आर आपका क्या हो जाएगा, तो व्यास किसके बराबर है, आप बताएँगे टू आर के बराबर मेरा क्या है, व्यास है। तो अगर व्यास जो है आपका टू आर के बराबर है तो आर किसके बराबर हो जाएगा, आप बताएँगे आर हो जाएगा मेरा व्यास बट्टे टू। ये छोटी छोटी बात है लेकिन आपको जानना है। रेडियस क्या हो जाता है, व्यास का आधा ही आपका क्या हो जाता है, आपका रेडियस। व्यास को जो है आप डी से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है, अर्थात आप डायरेक्ट डी लिख सकते हैं यहाँ, या डी बाई टू लिख सकते हैं, क्लियर है। अर्थात आपको व्यास बता दिया, ये भी हो जाएगा आपका रेडियस आपका क्या हो जाएगा, वो ये और वो भी हो जाएगा। अर्थात दो रेडियस बराबर क्या होता है, व्यास होता है। तो रेडियस बराबर क्या हो जाएगा, आप बताएँगे व्यास बट्टे टू आपका हो जाएगा रेडियस, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका क्षेत्रफल क्या होता है। अर्थात इस सर्कल का अगर क्षेत्रफल हम पूछेंगे तो क्या होगा, आपको याद है क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप बताएँगे इसका क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल कितना होता है, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, तो आप बताएँगे वृत्त का क्षेत्रफल आपका पाई आर स्क्वायर होता है, यही होता है ना, पाई आर स्क्वायर। और इसका व्यास कितना होता है, तो आप सॉरी आपका परिधि कितना होता है, परिधि क्या होता है, परिधि कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे ये परिधि कितना हो जाएगा। तो ये परिधि क्या होता है, परिधि एक जगह से अगर आप ये चलना शुरू करें, कोई व्यक्ति जो है एक यहाँ से चलना शुरू किए, शुरू करे, अगर यहाँ से चले इधर इधर इस तरह चलेगा, इस तरह चलते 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 अगर पूरा एक चक्कर जो लगाने में जो दूरी तय करेगा वही मेरा क्या होता है, परिधि होता है। वही क्या होता है, परिधि। आपको कंफ्यूजन होगा, हो सके आपको कंफ्यूजन होगा कि परिधि और परिमाप में क्या अंतर है, तो उसको भी बताएँगे। लेकिन अभी आप समझिए कि यहाँ क्या है, देखिए बता दे रहे हैं कि परिधि क्या होता है। तो सर्कुलर पाथ में अगर कोई सर्कुलर पाथ में अगर कोई तय कर रहा है दूरी, अर्थात कोई सर्कुलर पाथ में अगर जो दूरी तय करेगा वो मेरा परिधि कहलाता है। और परिमाप क्या होता है कि पूरे एक चक्कर, जरूरी नहीं है यहाँ आपको क्या बोले कि परिधि में आपको सर्कुलर पाथ ही आपको जो है जो दूरी होता है उसी को हम लोग बोलते हैं परिधि। और परिमाप में क्या होता है, जरूरी नहीं है, अगर इसका बोलेंगे इसका बताइए ये वर्ग है, वर्ग का का परिमाप होगा कि परिधि होगा, इसका परिधि जीरो होगा, क्योंकि सर्कुलर पाथ में कोई कहीं है, सर्कल में कहीं है, कुछ नहीं है। अर्थात ये जो टोटल दूरी होगा, अर्थात एक चक्कर लगाने में जो दूरी तय करेगा उसको हम लोग बोलेंगे परिमाप, ना कि परिधि। परिधि कब बोलेंगे, जब सर्कुलर पाथ में जब दूरी तय करेगा उसको हम लोग बोलते हैं परिधि। अर्थात एक चीज समझिएगा आप लोग, जब बता रहे हैं तो बता ही दें अच्छी तरह से कि अगर आपको बोले कि इस तरह अर्धवृत्त है, ये अर्धवृत्त यहां से यहां है, अगर आपको बोलेंगे बताइए इसका परिधि कितना होगा, तो आप बताएँगे परिधि जो इसका होगा वो परिधि केवल यहां से यहां तक होगा, यहां से लेकर के यहां तक, क्योंकि सर्कुलर पाथ में इतना ही दूरी तय करेगा, तो इसका परिधि कितना होगा, केवल ये डिस्टेंस होगा। और पूछ दें इसका परिमाप बताइए, तो आप बताएँगे परिमाप जो होता है टोटल, अर्थात उसका टोटल जो उस आकृति का जो टोटल हो जाएगा आपका बाउंड्री का दूरी, वो आपका होता है परिमाप। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक तो परिमाप में भी होगा, अर्थात देखिए परिमाप इसका मान लेते हैं कि परिमाप इसका परिधि जो होगा, इस अर्धवृत्त का परिधि कितना होगा आप बताएँगे पाई आर होगा। पाई आर होगा कैसे होगा उसको आगे बताएँगे, लेकिन आप समझिए पाई आर होगा। तो परिमाप इसका कितना होगा, तो आप बताएँगे परिमाप जो होगा ना वो कितना होगा, परिमाप जो होगा इसको भी आपको ऐड करना पड़ेगा। अर्थात जो है ये तो सर्कुलर पाथ वाला ऐड होगा ही होगा परिमाप में भी, लेकिन यहाँ से यहाँ का भी दूरी ऐड होगा, तो ये कितना आपका टू are, अर्थात पाई आर में आपका टू are क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। अर्थात टोटल परिमाप कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा, और आपका परिधि कितना हो जाएगा, केवल और केवल पाई आर हो जाएगा। तो परिधि क्या होता है, परिधि आपका केवल और केवल सर्कुलर पाथ का जो दूरी होता है वो आपका परिधि कहलाता है, और परिमाप आपका टोटल होता है, चाहे वो सर्कुलर पाथ का हो चाहे वो किसी भी तरह से हो, उसका टोटल जो बाउंड्री का जो दूरी होता है, बाउंड्री का जो आपका लेंथ होगा वही आपका क्या कहलाएगा, परिमाप कहलाएगा। इसीलिए वर्ग का परिमाप होता है, ना कि परिधि होता है। आयत का परिमाप होता है तो, और वृत्त का परिधि होता है, क्यों, क्योंकि वो एक सर्कुलर पाथ में है, इसीलिए उसको परिधि वहां नाम देते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा परिमाप और परिधि में क्या अंतर है। एक ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे क्या देखना। तो इसका परिधि कितना हो जाएगा, तो आप बताएंगे इसका परिधि कितना होता है, टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है। अब देखिए इसका परिधि हो जाएगा, अगर यहां से आप देखेंगे तो परिधि किसके बराबर और हो सकता है, तो आप बताएंगे परिधि जो हो जाएगा वहां देखिए कि टू पाई आर है, कितना है ये टू पाई आर है, तो क्या टू आर किसके बराबर होता है, तो आप बताएंगे टू आर व्यास के बराबर होता है। तो टू आर के जगह हम व्यास लिख सकते हैं, तो इसको क्या लिख सकते हैं, पाई इंटू व्यास भी हो जाएगा आपका क्या, परिधि के बराबर। पाई इंटू पाई इंटू क्या हो जाएगा, परिधि किसके बराबर हो जाएगा, तो आप बताएंगे व्यास के बराबर हो जाएगा। तो ये भी आपका परिधि का फॉर्मूला हो गया, और ये तो है ही, पहले से आप ये जानते होंगे। और क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है, ये छोटी छोटी बेसिक वाली चीज है, तो आपको इतना आता भी होगा, अगर नहीं आता है तो आप कॉपी में लिखते जाइए, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे क्या सीखेंगे अब हम लोग कि देखते हैं कि सबसे पहले बेसिक बेसिक बात जान लेते हैं, उसके बाद जो आपको और इम्पोर्टेंट बात जो जानना है उसको भी हम लोग आगे देखेंगे। देखिएगा आप लोग आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं क्या हम लोग अर्ध पर, अर्धवृत्त के बारे में आप लोग जानते हैं कि अर्धवृत्त क्या होता है। अभी वृत्त के बारे में बस उतना रखिए, उतना भी आप जानिए, उसके बाद हम लोग आगे उसके बारे में और जानेंगे। क्या बोले, अर्धवृत्त, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, अर्धवृत्त, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं सेमी सर्कल, यही ना कहते हैं सेमी सर्कल ही कहते हैं, सेमी सर्कल, सेमी सर्कल जिसको हम लोग कहते हैं। तो अर्धवृत्त होता क्या है, अर्धवृत्त क्या होता है, अर्धवृत्त आपका क्या होगा, अर्थात एक सर्कल का आधा हिस्सा, वही ना होगा, एक सर्कल का आधा हिस्सा। जैसे आप इस तरह समझिए कि एक सर्कल है, एक सर्कल है और अर्धवृत्त बोला है, अर्थात वृत्त का क्या हो जाएगा, आधा ही आपका क्या कहलाता है, अर्धवृत्त कहलाता है। तो ये आपका हो जाएगा, अगर इसको हम, अगर इसको हम, इसको अगर हम दो भाग में बांट दें, दो बराबर भागों में बांट दें, इस तरह बांट सकते हैं कि नहीं, इस तरह बांट देंगे तो ये जो होगा आधा हिस्सा, अर्थात आधा आप क्या करिए, आप मिटा दीजिए। ये अगर मिट गया तो आधा बचेगा कि नहीं बचेगा, ये आपका क्या हो गया, अर्धवृत्त हो गया। ये आपका जो बचा वो क्या हो गया, आपका अर्धवृत्त हो गया, अर्थात ये आपका क्या हो गया, अर्धवृत्त हो गया। तो बताइए अर्धवृत्त का सबसे पहले तो अर्धवृत्त आप जान गए, अर्थात वृत्त का आधा भाग ही क्या कहलाता है, मेरा अर्धवृत्त कहलाता है। अब एक चीज जानिए कि अर्धवृत्त तो अब हम जान गए, बताइए अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है। तो अगर पूरा क्षेत्रफल कितना होता था, आप बताएंगे कि पूरा वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता था, उसका आधा ही होगा। अगर ये वृत्त का आधा है तो क्षेत्रफल भी क्या हो जाएगा, आधा ही हो जाएगा ना। क्षेत्रफल क्या होता है, ये वाला पोर्शन, ये ये आपका क्या होता है क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, ये आपका क्या होगा, क्षेत्रफल। तो इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। इसका क्षेत्रफल अगर टोटल वृत्त का क्षेत्रफल अगर पाई आर स्क्वायर होता है तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो आप लिखेंगे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। अगर टोटल पाई आर स्क्वायर होता है तो इसका मतलब आधा होगा, वही ना होगा, क्योंकि ये अर्धवृत्त है, आधा है। सर वृत्त का अगर आधा है तो क्षेत्रफल भी क्या हो जाएगा, आधा। अर्थात आपका क्षेत्रफल का क्या हो जाएगा फॉर्मूला, वन बटे two into pi r square. Clear है। अब इसका बताइए इसका परिमाप क्या होगा, सॉरी इसका परिधि पहले लिख लेते हैं। परिधि इसका कितना होगा, तो आप बताएँगे इसका टोटल परिधि कितना होता है। टोटल परिधि कितना होता है, टू पाई आर. तो अगर आधा है तो इसका मतलब वन बाई टू हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। टोटल अगर इसका वृत्त का परिधि टू पाई आर होता है तो अर्धवृत्त है तो कितना हो जाएगा, टू पाई आर का आधा हो जाएगा, तो टू टू आपका क्या हो जाएगा, कट जाएगा, बचेगा कितना, पाई आर. अर्थात आपका परिधि कितना हो गया, पाई आर हो गया। अब अगर आपको हम पूछें कि बताइए इस अर्धवृत्त का परिमाप कितना होगा, आपको अभी बताएँ परिमाप और परिधि के बारे में आपको बता चुके हैं, क्लियर है। परिधि और परिमाप के बारे में आपको बताएँ कि परिधि क्या होता है, परिमाप क्या होता है। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। जो सर्कुलर पाथ में केवल जो दूरी तय करता है उसको हम लोग परिधि कहते हैं। बाकी बात परिमाप में क्या होता है, सर्कुलर पाथ के साथ साथ और भी जो भी आपका मतलब उस, उस बाउंड्री का जो लेंथ होगा वो सभी जुड़ जाता है आपका परिमाप में। देखिए अब जो है अगर आपको परिमाप पूछा तो परिमाप कितना होगा, आप बताइए परिमाप इसका कितना होगा, अर्धवृत्त का परिमाप कितना होगा, तो आप बताएँगे इसका परिमाप क्या हो जाएगा। एक तो इसका सबसे पहले यहाँ से यहाँ दूरी लेंगे, पूरा दूरी लेना पड़ेगा, अर्थात एक चक्कर लगाने में जो दूरी तय करेगा वही आपका क्या हो जाएगा परिमाप। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ से यहाँ दूरी लेते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ इस सर्कुलर पाथ वाला दूरी लेते हैं तो कितना होगा, पाई आर होगा, होगा कि नहीं होगा। और यहाँ से यहाँ कितना होगा, तो आप बताएँगे कि यहाँ से यहाँ जो है व्यास के बराबर होता है, और व्यास किसके बराबर होता है, टू आर के बराबर होता है, अर्थात पाई आर प्लस कितना हो जाएगा, आप बताएँगे टू आर. तो आर यहाँ से आप कॉमन ले सकते हैं, बताइए अगर आर आप यहाँ कॉमन ले लेंगे तो कितना बचेगा, आप बताएँगे पाई प्लस टू बचेगा। और पाई का मान आप रखिए, आप बताएँगे आर पाई का मान होता है बाईस बट्टे सात प्लस टू, इसको जब आप लिखेंगे तो कितना होगा, सात दूनी चौदह, चौदह और दो कितना होगा सोलह, सोलह और आपका बीस कितना होगा छत्तीस, अर्थात आपका कितना हो जाएगा आर इंटू छत्तीस बट्टे सात हो जाएगा। अर्थात जब भी आपको परिमाप निकालने बोले तो आप डायरेक्ट याद रखिए कि आर इंटू छत्तीस बट्टे सात होता है इसका अर्धवृत्त का परिमाप। अब डायरेक्ट आंसर तुरंत सेकंडों में निकाल लेंगे और आपको इसी तरह ऑप्शन भी सेट करके देता है जो छत्तीस से डिवाइड हो जाए। आप कभी क्वेश्चन बनाए होंगे तो आप ये डाटा यूज करके बनाइएगा, देखिएगा आपको सेकंडों में दो सेकंड चार सेकंड में आप किसी का भी अर्धवृत्त का परिमाप निकाल लेंगे। जैसे इसका कितना देगा, चौदह देगा, इक्कीस देगा, तो इस तरह देगा, तो आप तुरंत निकाल लेंगे। अगर चौदह दिया तो दो से काटेंगे छत्तीस दूनी बहत्तर, इसका क्या हो गया परिमाप हो गया। तो आप याद रखिएगा परिमाप क्या होता है, अर्धवृत्त का परिमाप क्या होता है, आर इंटू छत्तीस बट्टे सात होता है। क्षेत्रफल क्या होता है, परिधि क्या होता है, ये बता चुके हैं। क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग जानते हैं चतुर्थांश के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं क्वाड्र, क्या बोलते हैं इंग्लिश में, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, क्वार्टी, क्या बोलते हैं, क्वाड्रिलेटरल, नहीं सॉरी क्वाड्रिलेटरल नहीं बोलते हैं, उसको बोलते हैं एक चौथाई को क्या कहते हैं, क्वार्टरली, क्वार्टरली सर्कल। देखिएगा क्या बोले, चतुर्थांश के बारे में जानते हैं। चतुर्थांश, चतुर्थांश क्या होगा, अर्थात वृत्त का आपका एक चौथाई, वृत्त का जो है आपका एक चौथाई। इसको इंग्लिश में क्या लिखते हैं, इंग्लिश में क्या लिखते हैं, इसका स्पेलिंग क्या होता है, Q U A R T I L E circle, ठीक है। देखिए इसको हम लोग पढ़ेंगे, चतुर्थांश के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। चतुर्थांश होता क्या है, जिस प्रकार से अर्धवृत्त आपका क्या होता है, वृत्त का आधा होता है, उसी प्रकार से चतुर्थांश आपका क्या होता है, वृत्त का एक चौथाई होता है। अर्थात इस तरह आप समझिए कि अगर आपके पास एक सर्कल है, इस तरह आपके पास क्या है, एक सर्कल है, इस तरह जो है आपके पास एक सर्कल है, अगर इसको आप चार बराबर भागों में बांटते हैं तो कैसे बांटेंगे, तो आप करेंगे कैसे, इस तरह बांटेंगे कि नहीं, चार बराबर भागों में बांटेंगे तो क्या बोल रहे हैं, चतुर्थांश पढ़ रहे हैं, अर्थात वृत्त का क्या करेंगे, उसका एक चौथाई के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अर्थात ये कैसे बनेगा इसका फिगर, तो आप बताएँगे एक चौथाई कितना हो जाएगा, ये आपका मिट जाएगा इधर पूरा टोटल, बचेगा केवल और केवल क्या, ये बचेगा आपका, यही ना बचेगा, यही ना आपका चतुर्थांश हो गया, यही आपका हो गया चतुर्थांश, ये आपका हो गया फिगर बन गया। अब देखिए अगर इसका हम क्षेत्रफल आपको पूछें तो बताइए इसका क्षेत्रफल कितना होगा, इसका चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होगा, तो आप बताएँगे कि, कि पूरे वृत्त का क्षेत्रफल अगर पाई आर स्क्वायर होता है तो एक चौथाई है, ये कितना है, सर्कल का एक चौथाई है, तो आपका क्षेत्रफल का भी एक चौथाई होगा, होगा कि नहीं होगा। तो आप बताएँगे कि क्षेत्रफल कितना होगा, पूरे सर्कल का जितना होता है उसका एक चौथाई, अर्थात वन बट्टे four into pi r square होता है। यही होगा, यही होगा कि नहीं होगा। अब देखिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका परिधि कितना होगा। अगर आपको परिधि पूछ दिए कि बताइए इस चतुर्थांश का जो है परिधि कितना होगा, तो आप क्या बताएँगे कि ये तो आपका रेडियस है, ये भी आपका रेडियस हो जाएगा कि नहीं, अर्थात परिधि कितना होगा, तो आप बताएँगे परिधि जो होगा ये टोटल परिधि, अगर वृत्त का परिधि देखते हैं तो टू पाई आर होता है, तो चतुर्थांश अर्थात एक बट्टा फोर टू पाई आर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, अर्थात एक चौथाई है तो परिमाप टोटल कितना टू पाई आर, तो उसका एक बट्टे चार ही आपका क्या हो जाएगा, ये चतुर्थांश का परिधि होगा। इसको आप डिवाइड करिए कितना होगा, पाई आर बट्टे फोर हो जाएगा। अब अगर आपको पूछें कि बताइए इसका परिमाप क्या होगा, तो क्या बताएँगे, परिमाप क्या बताएँगे, तो आप बताएँगे परिमाप इसका कितना होगा, परिमाप कितना होगा, तो आप बताएँगे परिमाप क्या होता है, टोटल इस सर्कल का परि, परिमाप सॉरी परिधि कितना होता है, तो टू पाई आर, तो इस इसका इसका मान कितना होगा, तो आप बताएँगे ये जो परिधि होगा इसका मान कितना होगा, अभी निकालें पाई आर बट्टे टू होगा, सॉरी टू टू तो आपका कटेगा, केवल टू बचेगा, ठीक है, कितना बचेगा आपका, टू बचेगा, तो इसको लिख लीजिए सही करके। अर्थात ये तो लेंथ यहाँ से यहाँ तक लेंथ आपका निकल गया पाई आर बट्टे टू, पाई आर बटे टू, यही ना, इसी का लेंथ आप निकाले हैं ना, पाई आर बटे टू, अर्थात परिमाप कितना होगा, पाई आर बटे टू तो होगा ही होगा, ठीक है। अर्थात परिधि प्लस कितना हो जाएगा, आप बताएँगे यहाँ से यहाँ रेडियस है और यहाँ से यहाँ रेडियस, अर्थात pi r plus two r हो जाएगा, क्योंकि परिमाप में टोटल बाउंड्री का लेंथ लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, टू आर आपका और जुड़ जाएगा। यहाँ से आप क्या कॉमन ले सकते हैं, अगर यहाँ से आपको आर कॉमन ले लीजिए, अगर आर आप कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, बाईस बट्टे सात, अर्थात दो से इंटू होगा तो बाईस बट्टे चौदह हो जाएगा, और यहाँ क्या हो जाएगा, आर कॉमन लिया तो दो हो जाएगा। इसको आप सॉल्व करिए, अगर इसको आप सॉल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा, चौदह दूनी अट्ठाईस और बाईस पचास, पचास बटे चौदह हो गया। इसको अगर आप डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे कितना हो जाएगा, पच्चीस बट्टे सात हो जाएगा। तो आपका परिमाप कितना निकल के आ जाएगा, तो आप बताएँगे इसका परिमाप आपका निकल जाएगा आर इंटू पच्चीस बट्टे सात आ जाएगा। क्लियर है, पच्चीस बट्टे सात, अर्थात चतुर्थांश का जो परिमाप होगा वो कितना होगा, आर इंटू पच्चीस बट्टे सात। तो देखिए अभी तक क्या सीखे हैं कि सबसे पहले वृत्त का जो परिधि होता है टू पाई आर होता है, उसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, और उसका पाई इंटू डी अर्थात पाई इंटू परिधि भी उसका हो सकता है, पाई इंटू व्यास भी उसका हो सकता है परिधि। क्लियर है। अब देखिए, आप बताएँ आपको अर्धवृत्त के बारे में। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है वन बटे टू इंटू पाई स्क्वायर, उसका परिधि होता है पाई इंटू आर, और उसका परिमाप क्या होता है आर इंटू छत्तीस बट्टे सात। चतुर्थांश का क्षेत्रफल होता है वन बट्टे फोर इंटू पाई स्क्वायर, उसका परिमाप होता है पाई आर बट्टे टू, और उसका परिधि होता है आर इंटू पच्चीस बट्टे सात। वहाँ छत्तीस बट्टे सात, यहाँ पच्चीस बट्टे सात, ये इतना तो आपको क्लियर हो ही गया होगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, अब हम लोग पढ़ेंगे त्रिजखंड के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे, त्रिजखंड के बारे में, ठीक है। अब देखिए त्रिजखंड के बारे में अब हम लोग पढ़ते हैं। देखिए त्रिजखंड क्या होता है, त्रिजखंड क्या होता है, उसका नाम से ही पता चल रहा है कि त्रिज का खंड, अर्थात ऐसा खंड जो कैसा हो, त्रिभुजाकार हो। जैसे देखिए कि हम लोग क्या पढ़ेंगे, त्रिजखंड, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, सेक्टर कहते हैं। त्रिजखंड, त्रिजखंड जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, सेक्टर कहते हैं, ठीक है। अर्थात वृत्त में हम लोग क्या करेंगे, एक त्रिजखंड को निकालेंगे और देखेंगे उसका हम लोग क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं और क्या क्या उसमें जो भी होता है। जैसे देखिए एक एक सर्कल ले लिए, क्या बोले हैं, क्या आपको फाइंड करना है, त्रिजखंड फाइंड करना है। त्रिजखंड के बारे में बात कर रहे हैं तो त्रिजखंड बताइए, जैसे त्रिजखंड क्या हो जाएगा, एक सर्कल है, इस सर्कल का मान लेते हैं सेंटर आपका क्या है, वो है। इस सेंटर आपका क्या है ना, क्या आपको बोला है त्रिजखंड के बारे में बताया है कि आप बताइए कि इस सर्कल के अंदर अगर एक त्रिजखंड ले लेते हैं, एक क्या ले लेते हैं, त्रिजखंड लेते हैं, तो बताइए इसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो त्रिजखंड क्या होगा, एक त्रिभुजाकार जो खंड काटते हैं वृत्त के अंदर, वही मेरा क्या कहलाता है, त्रिजखंड कहलाता है। तो देखिए यहाँ से यहाँ अगर सेंटर इसका वो है तो वो से यहाँ तक कितना दूरी होगा आप बताएँगे, रेडियस ही होगा। अगर यहाँ से आप कहीं भी खींचें, कहीं भी आप परिधि के कोई भी बिंदु पर आप अगर दूरी नापेंगे तो आपका आर ही होगा। यहाँ से यहाँ भी आपका क्या होगा, आर होगा। और मान लेते हैं कि यहाँ जो कोण बनाएगा वो थीटा कोण बनाएगा, क्लियर है? यहाँ जो कोण बनाएगा वो क्या बनाएगा, थीटा कोण बनाएगा। तो ये जो आपका त्रिज्यखंड बना है उसका क्षेत्रफल क्या होगा, इसका जो है सेक्टर क्या होगा, अर्थात त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, बताइए आप। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा? तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपका क्या होता है, देखिए कैसे होता है, याद आपको रखना है लेकिन समझ के याद रखना है। आप बताइए पूरे सर्कल का क्षेत्रफल, पूरे सर्कल जो है यहाँ कितना डिग्री कोण बनाएगा? अगर यहाँ टोटल डिग्री कोण बनाएगा, इस तरह अगर कोण बनाता है तो कितना डिग्री बनाएगा? आप बताएँगे 360 डिग्री बनाएगा। बनाएगा कि नहीं बनाएगा? आप बताएँगे हाँ बनाएगा। हम क्या बोले हैं कि यहाँ से यहाँ केवल निकालना है, वो तो टोटल 360 बनाता है, ठीक है, टोटल कितना बनाता है, 360 बनाता है, ठीक है, क्लियर है, 360 बनाता है। लेकिन हम बोले कि यहाँ से यहाँ तक कितना कोण बनाता है, आप बताएँ थीटा कोण बनाता है। अगर हम आपको बोले कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बताएं, अर्थात ये जो त्रिज्यखंड जो बना है, ये, ये त्रिभुजाकार जो आकृति बना है उसका क्षेत्रफल बताइए, तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इस पूरे वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप बताएँगे कि वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। तो मैंने लिख लिया pi r square, pi r square लिख लिया। अब क्या दिया है आप यहाँ समझिएगा कि पाई आर स्क्वायर लिख लें, लेकिन हम तो पाई आर स्क्वायर ही पूरा टोटल का क्षेत्रफल निकालने हैं और हमको पूछा क्या, केवल और केवल इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अगर आपको बोलें कि सर्कल, अभी बताएँ कि सर्कल के चारों ओर कितना कोण बनता है, 360 डिग्री बनता है, और हमको कितना का निकालना है, कितना कोण का निकालना है क्षेत्रफल, तो आप बताएँगे थीटा का निकालना है। इसका मतलब 360 क्या करेंगे, थीटा बट्टे 360 कर देंगे, अर्थात जितना डिग्री आएगा उतना का क्षेत्रफल मेरा निकल जाएगा। तो आपका फॉर्मूला यही बन जाएगा, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, थीटा बट्टे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर. समझ में आया? सपोज दैट अगर ये 90 डिग्री का होता तो यहाँ 90 डिग्री रखेंगे, 90 इंटू 90 भागा 360 करेंगे तो वन बट्टे फोर। इसका मतलब टोटल सर्कल का एक चौथाई उसका क्या है, उस सेक्टर होगा। अगर वही 60 डिग्री रहे तो समझेंगे 60 भागा 360 करेंगे एक बट्टे छः, अर्थात टोटल सर्कल का एक बट्टे, जितना टोटल सर्कल का क्षेत्रफल होगा उसका एक बट्टे छः हो जाएगा उस सेक्टर का क्षेत्रफल। क्लियर है? तो यहाँ ये क्या बनता है, जो थीटा होता है, इसीलिए हम लोग यहाँ थीटा लिखते हैं। अब 360 से भागा क्यों करते हैं, क्योंकि टोटल सर्कल का चारों ओर कितना एंगल बनता है, 360 एंगल बनता है। तो हम जितना का निकालेंगे, थीटा मेरा 60 रहेगा तो 60 का निकल जाएगा आपका क्षेत्रफल, 90 रहेगा तो 90 का निकल जाएगा, अर्थात त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपका क्या हो जाएगा, थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर. अब देखिए ये जो होता है, ये जो है केवल ये, ये, ये जो है दूरी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं चाप। क्या बोलते हैं, चाप, जिसको इंग्लिश में चाप, इंग्लिश में क्या इसको बोलते हैं, कॉर्ड बोलते हैं क्या। देखिए हाँ सर, आपका कॉर्ड ही होता है, चाप होता है, नहीं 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 नहीं, चाप नहीं, जीवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? जीवा बोलते हैं। को मतलब चाप का तो इंग्लिश होता है कॉर्ड ही, लेकिन इसको हम लोग क्या बोलते हैं? जीवा। क्या बोलते हैं इंग्लिश? देखिए जीवा, सॉरी सॉरी, ये आपका जीवा है। ये जो है जैसे सर्कल से कहीं भी आप काट लिए इस तरह, ये आपका जीवा। तो सबसे बड़ा जीवा क्या होता है? व्यास होता है। सॉरी यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था। ये आपका जीवा है, लेकिन ये इसका नाम क्या है? तो आप बोलेंगे इसका नाम क्या है? चाप है। क्या है? चाप। अर्थात यहां से यहां जो दूरी हो गया ये आपका क्या है? चाप है। ये क्या है आपका? चाप है। अब अगर आपको पूछना है बताइए चाप की लंबाई क्या है, क्लियर है? चाप की लंबाई अगर आपको हम पूछ दें कि बताइए चाप की लंबाई क्या होगा, तो आप क्या बताएंगे? चाप की लंबाई कितना हो जाएगा? तो आप बताइए, ये दूरी पूछ रहे हैं केवल, ये जो ब्लैक से कलर से जो किए हैं यही ना, अर्थात इस त्रिज्यखंड का ये आपका क्या होगा? चाप हो गया। तो बताइए चाप का जो लंबाई होगा वो कितना होगा, अर्थात इसका लेंथ कितना होगा। तो आप बताइए चाप की लंबाई कितना होगा, चाप की लंबाई क्या होगा, चाप की लंबाई क्या होगा। तो आप क्या बताएंगे कि बताएंगे टोटल चाप, एक सर्कल का टोटल चाप क्या होगा, टोटल सर्कल का एक चाप क्या होगा। आप बताएंगे टोटल सर्कल का एक चाप होगा उसका परिधि अर्थात टू पाई आर होगा। तो हम क्या पूछ रहे हैं कि केवल इसका पूछ रहे हैं। तो आप बताएंगे कि पहले आप टोटल सर्कल का क्या होता है, टोटल सर्कल का क्या होता है परिधि, तो आप बताएंगे टू पाई आर, वही आपका टोटल अर्थात एक सर्कल का चाप क्या हो जाएगा टू पाई आर. लेकिन आपको किसका पूछना है, केवल और केवल इसका पूछ रहे हैं, अर्थात ये थीटा कोण जो बना रहा है, ये जो त्रिभुज बन रहा है और इस त्रिभुज में जो ये चाप यूज हुआ उसके बारे में केवल पूछ रहे हैं। तो आप बताएंगे कि टोटल सर्कल का बनता है 360 का होता है टू पाई आर, तो आप थीटा का निकालना है तो थीटा बटे 360 कर लीजिए, 360 करेंगे तो यही आपका क्या हो जाएगा चाप की लंबाई। अगर यहाँ थीटा 90 है तो बोलेंगे नब्बे बटे तीन सौ साठ एक बटे चार, अर्थात पूरे जो वृत्त का जो चाप होगा उसका एक चौथाई क्या हो जाएगा आपका चाप की लंबाई हो जाएगा। क्लियर है? तो आपको समझ में आ गया कि थीटा बटे तीन सौ साठ टू पाई आर क्यों होता है चाप की लंबाई, त्रिज्यखंड की क्षेत्र, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर क्यों होता है, आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर है? तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक चीज यहाँ से और देख लीजिए कि अगर आपको चाप की लंबाई पता है और यहाँ से आप त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना चा-, निकालना चाहते हैं, अगर आपको ये दे दिया रहे, अगर ये आपको कुछ फाइंड है और बताइए कि यहाँ से चाप की लंबाई से क्या हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, तो निकाल सकते हैं। देखिए कैसे निकालते हैं। अगर चाप की लंबाई में थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू टू पाई आर है तो यहाँ ये भी तो सेम है, ये दोनों सेम हो गया, पा है यहाँ भी पा है, यहाँ आर स्क्वायर है यहाँ आर है। अगर हम इसमें आर एक इंटू कर दें तो क्या आर स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन यहाँ टू है तो टू से भाग कर देंगे, अर्थात आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल और क्या हो सकता है, तो आप बताएंगे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल एक और हो सकता है, फॉर्मूला क्या, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो आप बताएंगे त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है क्या आपका, आप चाप की लंबाई लिख लीजिए, चाप की लंबाई में अगर आप इंटू कर दें, चाप की लंबाई में अगर आप इंटू कर दें, क्या इंटू कर दें, टाप, चाप की लंबाई में क्या इंटू कर दें, दिखाई दे रहा है, क्लियर है। चाप की लंबाई में अगर हम इंटू कर दें कितना से, तो आप बताएँगे एक आपका आर घट रहा था तो आर से आप इंटू कर दीजिए और आपको दो हटाना है, ये दो हटाना है ना, तो आप दो से भागा कर दीजिए, अर्थात आपका चाप का जो क्षेत्र, त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल हो जाएगा आपका ये भी हो जाएगा। क्लियर है। त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल हो जाएगा आपका ये भी एक फॉर्मूला बन जाएगा कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप बताएँगे चाप की लंबाई इंटू आर बट्टे, आर बट्टे टू हो जाएगा। क्लियर है। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल देख लिए क्या होता है, चाप की लंबाई देख लिए, और अगर चाप की लंबाई पता है और हमको रेडियस पता है तो हम त्रिज्यखंड का भी, त्रिज्यखंड का भी क्षेत्रफल इजीली हम निकाल सकते हैं। क्या करके, बस आर बटे टू इंटू करके, चाप की लंबाई बट्टे इंटू आर बट्टे टू कर देंगे तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकल जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है? अगर अच्छा लग रहा है तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, अपने दोस्त लोग को बताइएगा जरूर इसके बारे में, ठीक है। और आपसे कुछ तो मांगते नहीं है, बस आपसे बस शेयर ही मांगते हैं, ठीक है। तो आप लोग शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लाइक करेंगे खुद ही, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं वृत्तखंड के बारे में, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, सेगमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, सेगमेंट। देखिए अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, वृत्तखंड, वृत्तखंड जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं सेगमेंट। अब देखिए वृत्तखंड क्या होता है, अर्थात एक ऐसा खंड जो क्या हो, वृत्ताकार हो, वृत्तखंड है। देखिए अगर अर्थात क्या करेंगे, सर्कल में क्या करेंगे, वृत्तखंड हम लोग इस तरह बनाएँगे। ये सर्कल है, सर्कल है कि नहीं है, और इसमें हम क्या कर रहे हैं, वृत्तखंड बना रहे हैं। कैसे बनाएँगे हम लोग वृत्तखंड, बताइए आप कैसे बनाएँगे वृत्तखंड। तो आप बताएँगे वृत्तखंड, सॉरी, चलिए इसका मान लेते हैं कि सेंटर कुछ वो है। अगर वृत्तखंड बनाना चाहते तो इस तरह आपका वृत्तखंड बनेगा, इस तरह बनेगा, कहीं से भी बनाइए वृत्तखंड यही ना बनेगा। अर्थात वृत्त का पार्ट, वृत्त का खंड कैसे बनेगा, जैसे ये सर्कल है, वृत्त का खंड ऐसे काट लीजिए, ऐसे काट लीजिए, ये काट लीजिए, तो यही तो आपका वृत्तखंड होता है। तो हम एक लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए। चलिए ये एक ले लेते हैं, बना लेते हैं इस तरह, ये वृत्तखंड है इसका। क्लियर है, ये आपका वृत्तखंड हो गया। अगर आपको हम बोले कि बताइए इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, अगर आपको निकालने बता पूछ दिए कि बताइए ये जो वृत्तखंड जो आप बनाए हैं इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल बताइए, तो कैसे निकालेंगे इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल, आप बताइए। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से मिला सकते हैं, आप बताइए, हम मिलाइए कोई दिक्कत नहीं, इसको अगर हम यहाँ मिला सकते हैं, इसलिए मिलाएँ ताकि मैं जो है इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकाल सकूँ। बताइए वो से यहाँ तक डिस्टेंस कितना होगा, बताएँगे आर होगा। कितना डिस्टेंस होगा, आर ही होगा ना, तो ये आपका आर होगा, रेडियस होगा, ये भी आपका आर हो गया। अब हम क्या कर सकते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ आपको थीटा कुछ दिया होगा, थीटा जो है आपको दिया ही होगा, क्लियर है। अब देखिए इसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकालेंगे, इसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकालेंगे, इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? अगर हम क्या कर सकते हैं, क्या हमको पूछा है वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? अगर हम एक काम कर सकते हैं कि अगर ये जो त्रिज्यखंड है, ये जो नाम देते हैं तो यहाँ ये दे देते हैं, यहाँ बी देते हैं, अर्थात जो वो ये बी जो आपका त्रिज्यखंड है उसमें अगर हम इस त्रिभुज को घटा दें, वो ये वाला यहाँ से यहाँ जो बना है ये त्रिभुज, ठीक है, अर्थात तो वो ये, अर्थात ये जो देखिए समझिएगा आप लोग, समझिएगा क्या बताना चाह रहे हैं कि अगर इसमें ये जो पोर्शन है और जो नीचे से गया है रेड वाला, रेड वाला जो लाइन है, अर्थात पूरा ये जो त्रिज्यखंड है, ये जो दूसरा पेन से दिखाई देते हैं, हरा लेते हैं, अर्थात देखिए यहाँ से जो है, यहाँ से लिए इसको, फिर ये नीचे से गए और इसका जो क्षेत्रफल हम निकाल के अगर हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दें, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल अर्थात ये वाला पोर्शन, ये इसका अगर त्रिभुज अगर हम घटा दें तो क्या मेरा यही त्रिभुज का क्षेत्र, मतलब यही इसी का क्षेत्रफल नहीं बचेगा? अर्थात वो जो पहले लिए उसके क्षेत्रफल में इस त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल हम घटा दें तो क्या मेरा क्षेत्रफल नहीं निकल जाएगा? अर्थात हम लोग क्या करेंगे, ये जो आपका त्रिज्यखंड बना है, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में उस त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लोग क्या करेंगे, घटा देंगे, तो आपका वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकल जाएगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है? देखिएगा आप लोग, तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले क्या बोलें कि इस जो है ये जो आपका बना है त्रिज्यखंड, तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा? तो आप बताएँगे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल अभी आप बताए थे कि थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यही ना बताएँ, थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, ये बताएँ आपको त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, अर्थात ये जो हो गया ये त्रिज्यखंड हो गया, और ये आपका क्या हो जाएगा, आप बताएँगे ये आपका त्रिभुज हो जाएगा। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? क्या आपको पढ़ाए थे कि जब आपका दो भुजा पता हो और उसका बीच का कोण पता हो तो उसका त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? तो आप बताए थे, वो आपको बताए थे कि वन बटे टू इंटू दोनों भुजाओं का गुणनफल इंटू साइन थीटा, अर्थात वन बटे टू इंटू भुजा वन इंटू भुजा टू इंटू साइन थीटा, बताए थे कि नहीं? तो ये आपका कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे ये हो जाएगा आपका वन बटे two into R into R, अर्थात R square into sine theta, यही बताए थे साइन थीटा। अब यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए, अगर यहाँ से आप कॉमन लेते हैं तो कितना कॉमन आ जाएगा, आप बताएँगे R square R square common आ जाएगा, आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, और कुछ कॉमन आएगा नहीं, तो पाई बचेगा और थीटा बचेगा। पाई थीटा बटे तीन सौ साठ माइनस पाई स्क्वायर कॉमन ले लिए तो बचा क्या, वन बटे टू इंटू साइन थीटा। यही आपका क्या हो जाता है, फॉर्मूला बन जाता है। यही आपका क्या बन जाता है, फॉर्मूला। अर्थात तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो आप बताएँगे कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल आपका जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, pi square into pi theta बटे तीन सौ साठ माइनस वन बटे टू इंटू साइन थीटा हो जाएगा। क्लियर है? तो इसको आप याद रखिएगा। कैसे बनाएं, आपको एक एक चीज बता दिए कि हम लोग त्रिज्य खंड में जो है उस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देते हैं तो मेरा इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकल जाता है। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं और हम लोग आगे देखेंगे। अब लोग लगभग लगभग जो भी आपका जो बेसिक सारी चीज़ है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत सारा बनता है। अब हम लोग थोड़ा एडवांस लेवल का कुछ पढ़ते हैं जो आपका एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है। ठीक है, देखिए अब हम लोग अगर आपको बोलें कि चलिए एक हम आपको अर्धवृत्त देते हैं, एक अर्धवृत्त के अंदर बताइए कि सबसे बड़ा बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। क्या बोल रहे हैं सुनिएगा आप लोग ध्यान से, दो बार बोलते हैं इसीलिए ताकि आपको जो है कुछ छूटे ना। बोले कि एक आपका अर्धवृत्त है और एक अर्धवृत्त के अंदर सबसे बड़े बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे देखिएगा। क्या बोले कि एक अर्धवृत्त है तो सबसे पहले एक अर्धवृत्त ले लीजिए, एक अर्धवृत्त ले लिए, इस तरह अर्धवृत्त ले लिए। अब बोला क्या है, बोल क्या रहे हैं कि इस अर्धवृत्त के अंदर सबसे बड़े बनने वाले त्रिभुज, तो कैसे त्रिभुज बनेगा, इस तरह इस तरह ही कुछ बनेगा, इस तरह आपका फिगर बनेगा। तो बोल क्या रहा है कि इसका जो क्षेत्रफल होगा वो कितना होगा, तो कैसे इसको करेंगे। सबसे पहले आप बताइए ये अगर त्रिभुज है तो ये आपका कितना होगा, व्यास होगा, अर्थात ये टू आर हो जाएगा। अगर ये टू आर हो गया और यहाँ से यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हाइट हो जाएगा इस त्रिभुज का। तो लेकिन यहाँ से यहाँ भी आपका रेडियस के बराबर ये भी हाइट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, आप बताएंगे हाँ हो जाएगा। अर्थात इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो आप बताएंगे त्रिभुज का जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, तो आप बताएंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका हो जाएगा वन बटे टू इंटू आधार इंटू ऊंचाई। तो आधार आपका कितना है टू आर है और ऊंचाई कितना है आपका आर है, अर्थात आपका कितना आ गया आर स्क्वायर आ गया। अर्थात उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, डायरेक्ट आप आर स्क्वायर. एक बार अगर आप देख लिया और एग्जाम में अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन दिख गया तो एक सेकंड में आप बना लेंगे। डायरेक्ट देखेंगे इसका रेडियस कितना है सात है, सात का स्क्वायर उनचास है इसका क्षेत्रफल होगा, कोई दिमागे नहीं लगाना है। क्लियर है? तो आपको क्या बोल रहे हैं कि एक अर्धवृत्त है, एक अर्धवृत्त के अंदर, एक अर्धवृत्त के अंदर जो है अगर सबसे बड़ा बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर वो पूछ दे तो आप क्या करेंगे, उसका रेडियस जितना होगा उसका स्क्वायर है आपका क्या हो जाएगा, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और और कुछ देखते हैं। जैसे कि देखिए अगर आपको हम पूछ दें कि बताइए एक अर्धवृत्त है, क्या है, इस बार भी एक अर्धवृत्त लेते हैं और इस अर्धवृत्त के अंदर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। इस अर्धवृत्त के अंदर बनने वाले सबसे बड़े सबसे बड़े वर्ग का साइड क्या होगा। क्या बोलें कि एक अर्धवृत्त है, उस अर्धवृत्त के अंदर अगर हम एक वर्ग बनाते हैं जिसको इंग्लिश में कहते हैं स्क्वायर बनाते हैं, तो बताइए उस स्क्वायर का साइड क्या होगा। तो आप बताइए कितना साइड होगा। तो देखिए कैसे इसका फिगर बनेगा, तो आप बताएंगे इस तरह कुछ फिगर बनेगा, बनेगा कि नहीं। फिगर आपका एग्जैक्ट नहीं बना सकता, लेकिन इस तरह इस टाइप का ही कुछ बनेगा। तो ये आपका क्या है, अर्धवृत्त है, और इस अर्धवृत्त के अंदर बोलेंगे सबसे बड़ा बनने वाले वर्ग का साइड क्या होगा। तो यहाँ से आप एक चीज देखिए कैसे आप क्या कर सकते हैं, मान लेते हैं कि इसका सेंटर कहीं यहाँ वो होगा, इस जो अर्धवृत्त है उसका जो है सेंटर कहीं वो होगा, अर्थात आप यहाँ से देखिए क्या कर सकते हैं हम लोग, इसको सॉल्व करने के लिए क्या कर सकते हैं कि यहाँ से यहाँ हम इसको क्या मिला सकते हैं, मिला सकते हैं कि नहीं। अगर हम यहाँ से यहाँ मिलाएं तो इसका लेंथ कितना होगा आप बताइए। अगर आप सेंटर से कहीं भी मिला दें वो किसके बराबर होगा, तो आप बताएंगे वो आर के बराबर होगा, है कि नहीं, आर के बराबर होगा। अर्थात ये आपका कितना हो गया, तो आप बताएंगे ये आपके आर के बराबर हो गया, ये आपका कितना हो गया, आर के बराबर हो गया। अब देखिएगा अगर ये आर है और यहाँ से यहाँ मान लेते हैं कि ये जो आपका वर्ग है उसका आपको दे दिया कि साइड ये है, अगर ये साइड ये है तो ये भी ये होगा, ये भी ये होगा, ये भी ये होगा, और यहाँ से यहाँ कितना होगा, यहाँ से यहाँ कितना होगा, तो आप बताएंगे ये आपका कितना हो जाएगा, अगर ये यहाँ से यहाँ ये है तो इसका आधा हो जाएगा, अर्थात यहाँ से यहाँ कितना होगा आप बताएंगे ये बटे टू हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अगर ये आर है और आपका साइड ये है तो ये आपका कितना होगा, आप बताएंगे ये बाई टू होगा। क्लियर है, ये बाई टू होगा। आपको पूछ क्या रहा है कि बताइए इस स्क्वायर का साइड कितना होगा, ये होगा तो ये किसके बराबर होगा। क्लियर है, हम तो ये माने हैं ये होगा तो किसके बराबर होगा, तो इसको आप सॉल्व करिए। कैसे सॉल्व करेंगे, अगर आर देखते हैं कि आर किसके बराबर होता है, तो यहां से आप क्या लिख सकते हैं कि आर स्क्वायर क्या लिख सकते हैं, देखिएगा आप लोग क्या लिख सकते हैं कि आर स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर, ये आपका कर्ण है अर्थात हाइपोटेनस है, हाइपोटेनस का स्क्वायर क्या लिख सकते हैं, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, अर्थात ये स्क्वायर प्लस ये बट्टे टू का होल स्क्वायर, यही ना लिख सकते हैं। अब देखिए आर स्क्वायर किसके बराबर होगा, आप बताएंगे ये स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर बट्टे फोर हो जाएगा। क्लियर है, इसको आप जब सॉल्व करेंगे ये स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, फाइव ए स्क्वायर बट्टे फोर के बराबर होगा। आपको निकालना क्या है, ये का मान निकालना है, किसका मान निकालना है, ये का मान निकालना है। बताइए ये का मान कितना होगा, आप बताइए ये का मान कितना होगा। यहाँ से अगर ये, ये इसको अगर क्रॉस इंटू कर देता है तो चार R square four R square बट्टे फाइव होगा, किसके बराबर होगा, ये स्क्वायर के बराबर होगा। तो आपका ये कितना हो जाएगा, तो आप बताएंगे यहाँ से ये का मान कितना हो जाएगा, इसको अंडर रूट चढ़ाएंगे तो चार आपका दो निकलेगा, आर स्क्वायर आपका आर निकलेगा और आपका रूट फाइव हो जाएगा। यही आपका हो जाएगा, अर्थात चार फोर स्क्वायर का क्या हो जाएगा आपका टू are और इसका, अर्थात इसका जो साइड हो जाएगा, जो भुजा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आप बताएंगे, इसका जो भुजा हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, टू आर बट्टे फाइव, ठीक है, टू आर बट्टे फाइव के बराबर हो जाएगा। अर्थात ये साइड हो जाएगा वो किसके बराबर, ये किसके बराबर हो जाएगा, तो आप बताएंगे ये जो हो जाएगा आपका टू आर बट्टे रूट फाइव के बराबर हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है? अगर आपको इस तरह दे दे और आपको सिर्फ और सिर्फ रेडियस दे, बोल दे कि एक अर्धवृत्त है जिसका रेडियस सात है, तो बताइए इसके अंदर बनने वाले सबसे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखेंगे कि इसका रेडियस कितना है, सात है, तो डायरेक्ट यहाँ सात रखेंगे, सॉरी रेडियस यहाँ रखेंगे सात, सात दूनी चौदह, चौदह बट्टे रूट पाँच, इसका स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, चौदह चौदह हो जाएगा एक सौ छियानवे बट्टे पाँच, आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो जब आप इस तरह अगर आप करके नहीं रखेंगे तो आपको एग्जाम में बहुत टाइम लगेगा और आपको इस तरह सोचने में भी आपको बहुत टाइम लग जाएगा। तो हो सके आपको, आपको जो है ये सब क्वेश्चन छूट जाएगा आपको। इसीलिए जो है जो हम बता रहे हैं उसको एक बार आप ध्यान से सुनिए, अपने कॉपी में एक बार आप नोट कर लीजिए, उसके बाद फिर अगर एग्जाम में अगर एक बार भी देख लेंगे तो पता चल जाएगा अच्छा इसका इस तरह मिला रहे थे, ऐसे ऐसे बन रहा था और इसका रेडियस कुछ इस तरह हो रहा था। तो आप बेसिक से भी बना लेंगे, लेकिन अगर आप पहली बार अगर डायरेक्ट एग्जाम में देखेंगे तो हो सके आपसे नहीं बनेगा। ठीक है, तो आप लोग नहीं तो अगर आप याद रख सकते हैं, इसको याद रखना ही रखना है। क्या रखना है, साइड क्या हो जाएगा, स्क्वायर का साइड क्या हो जाएगा, टू आर बट्टे रूट पाँच। तो आप आसानी से पाँच सेकंड दस सेकंड में आप आंसर उसका निकाल लेंगे। क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आपको अभी यहाँ दो कॉन्सेप्ट पढ़ाएं, क्या क्या पढ़ाएं कि एक तो आपको बताएँ कि अगर अर्धवृत्त के अंदर अगर हम सबसे बड़े बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, तो आप बताएँगे आर स्क्वायर होता है। और अर्धवृत्त के अंदर सबसे बड़े बनने वाले वर्ग का साइड क्या होता है, टू आर बट्टे पाँच। अगर पूछेगा क्षेत्रफल तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो हो जाएगा फोर आर स्क्वायर बट्टे पाँच। क्लियर है? तो यहाँ आप साइड याद रखिए, उसके बाद तो कुछ भी पूछे, परिमाप पूछे, वो स्क्वायर का परिधि, स्क्वायर का परिमाप पूछे, चाहे स्क्वायर का क्षेत्रफल पूछे, कुछ भी पूछे, उसका विकर्ण पूछे, कुछ भी आप निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और, और कुछ देखते हैं। देखिएगा अब आपको क्या पढ़ना है, अब क्या छूटा है आपका, हाँ देखिए कि अगर आपको हम बोलें इस तरह, आपको बहुत देखे होंगे इस टाइप का क्वेश्चन, लेकिन आज के बाद जो है आपको दिक्कत कभी नहीं हुआ। कितना देर हो गया लगभग, चलिए ठीक है होने दीजिए, पूरा कंप्लीट आज पढ़ा ही देते हैं। देखिए अगर आपको हम बोले कि तीन सर्कल है, क्या बोले हैं आपको कि तीन सर्कल है और तीनों सर्कल जो है एक दूसरे को स्पर्श करते हुए इस प्रकार से है। देखिएगा इस प्रकार से है, तीन सर्कल है, एक सर्कल है, दो सर्कल है और आपका यहाँ इस तरह तीन सर्कल है। अगर हम इसको आप क्या कर रहे हैं कि इसको हम बाहर से जो है रबड़ से क्या कर रहे हैं, इसको बाँध दे रहे हैं। क्या कर रहे हैं, बाहर से जो है एक रबड़ से इसको क्या कर रहे हैं, बाँध दे रहे हैं। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन बहुत ज्यादा ही आप देखे होंगे। क्या बोल रहे हैं कि इसको जो है हम बाहर से इस तरह रबड़ से क्या कर रहे हैं, बाँध दे रहे हैं। इस तरह ही आप बांधेंगे, बांधेंगे कि नहीं, इस प्रकार से ही आप बांधेंगे। तो बताइए इस रबड़ का जो परिमाप होगा, अर्थात इस रबड़ का जो लेंथ होगा वो कितना होगा, वो जो है कितना होगा। इस रबड़ का परिमाप आपको पूछ दे, परिमाप पूछे चाहे लेंथ एक ही बराबर होगा, अर्थात इस रबड़ जो है का परिमाप क्या होगा, आप बताइए। परिमाप कैसे निकालेंगे, तो आप बताएँगे कि मानते हैं सभी सर्कल सेम होगा तो इसका रेडियस कितना होगा, आप बताएँगे इसका रेडियस भी आर होगा, सभी का रेडियस आर होगा कि नहीं होगा, इसका भी आर होगा, ये भी आपका कितना होगा, आर के बराबर ही होगा।
आर के बराबर होगा। ये भी एक सेकंड रुकिए, ये भी आपका आर ही होगा। चलिए ये भी आपका आर हो जाएगा, यहाँ से यहाँ लेते हैं तो ये भी आर हो जाएगा, ये भी आपका कितना हो जाएगा, आर ही हो जाएगा। कुछ भी सबका रेडियस कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। अब यहाँ बताइए आप इसका परिमाप अगर हम निकालेंगे तो कितना कितना होगा। एक चीज आप समझिए कि ये जो रबड़ जो आपका टच कर रहा है सर्कल पे, ये जो टच कर रहा है सर्कल पे, समझ रहे हैं, जैसे देखिए यहाँ रबड़ टच कर रहा है सर्कल पे, यहाँ आपका टच कर रहा है, यहाँ, फिर यहाँ छूट गया, फिर यहाँ टच कर रहा है, अर्थात जितने भी सर्कल पे जो टच करेगा रबड़ उसका जो टोटल लेंथ होगा, अर्थात उस रबड़ का टोटल लेंथ होगा, केवल क्या बता रहे हैं, जो टच करेगा सर्कल का उसका लेंथ बता रहे हैं। अर्थात ये जो टच किया यहाँ हल्का वो, ये जो टच किया है उसका लेंथ, और ये जो टच किया, तीनों का जो योग होगा वो कितना होगा, हमेशा टू पाई आर होगा, अर्थात सर्कल के परिधि के बराबर होगा। अगर चार सर्कल है और चारों सर्कल में जो रबड़ टच करेगा उस सर्कल को, उसका लेंथ भी टू पाई आर होगा, चाहे दो रहे, चाहे तीन रहे, चाहे चार रहे, चाहे छह रहे, कुछ भी रहे, सभी का जो टच करेगा उसका जो लेंथ होगा, उसका योग का जो लेंथ होगा वो कितना होगा, टू पाई आर ही होगा। क्लियर है, समझ में आया? देखिए फिर से एक बार हम समझा रहे हैं कि ये जो टच किया है ना, केवल देखिए रेड वाला जो बना रही है, ये यहाँ टच किया रबड़, अर्थात इसका लेंथ, फिर आपका इसका लेंथ, फिर आपका इसका लेंथ, इसका लेंथ कितना होता है, तीनों, अगर तीन है तो तीनों का योग कितना होगा, टू पाई आर. अगर दो ही है, केवल दो ही है तो भी कितना होगा, आप बताएँगे two R, two pi R. अगर चार भी है तो भी कितना होगा, टू पाई आर, उसको भी बताएँगे, आप समझिए। अब देखिए इसका कितना हो गया, तीनों का योग हो गया, जो टच किया उसका कितना हो गया, टू पाई आर, अर्थात परिमाप कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे इसका परिमाप आपका कितना होगा। परिमाप तो आपको पूरा टोटल लेंथ निकालना है इस रबड़ का, तो यहाँ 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 तीनों का योग कितना हो गया, टू पाई आर. क्लियर है, यहाँ तक तो आपको समझ में, सॉरी यहाँ तक जो है आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगर टू पाई आर ये हो गया और अब बचा क्या, ये वाला लेंथ, ये वाला लेंथ, ये जो है पूरा स्ट्रेट बनेगा, पूरा सीधा बनेगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ अगर आर है तो यहाँ से यहाँ भी आपका क्या होगा, आर होगा। इसका मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेंथ आपका कितना होगा, या टू are होगा। उसी प्रकार से यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेंथ आपका कितना होगा, टू are होगा, क्योंकि देखिए यहाँ से यहाँ ले लीजिए तो आपका किसके बराबर हो जाएगा, ये तो और आगे हल्का जाएगा, इस तरह मिलेगा, यहाँ मिलेगा, अर्थात ये भी आपका कितना होगा, टू are होगा, ये भी इसी तरह इसका कितना होगा, टू are होगा, अर्थात टू पाई आर तो इसका रेड वाला हो गया, और two R two R two R कितना हो गया आपका, सिक्स are के बराबर हो गया। तो ये आपका क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा। तो एक बार अगर आप समझ नहीं है तो फिर आपको एग्जाम में जो है दिमाग लगाना ही नहीं, डायरेक्ट निकालेंगे two pi R plus six R का मान, वही आपका आंसर होगा। अगर दो त्रिभुज रहे, अगर इस प्रकार से अगर आपका दो त्रिभुज है, स्पर्श करते हुए इस प्रकार से है, एक त्रिभुज हो गया आपका, नीचे दो त्रिभुज है, इस प्रकार से है। और इसको क्या किए हम लोग, रबड़ से जो है इसको बांध दिए। क्या किए इसको बाहर से जो है रबड़ से हम लोग क्या किए, इसको बांध दिए। तो क्या होगा, तो देखिएगा आप लोग, देखिएगा फिगर तो हमसे बनता नहीं लेकिन फिर भी ठीक है। देखिए अब जो है इसको क्या कर रहे हैं, बाहर से रबड़ से हम इसको बांध दे रहे हैं। इस प्रकार से बांध सकते हैं, रबड़ से बांध सकते हैं कि नहीं। चलिए आपका इक्वल सर्कल होगा, ठीक है, इस तरह बांध देंगे, क्लियर है। इस तरह आपका बन जाएगा। इसका भी रेडियस कितना है तो आप बताएंगे आर है, इसका भी रेडियस कितना होगा, आर ही होगा, अर्थात सेम सर्कल होगा। तो बताइए इसका जो ये रबड़ का जो परिमाप होगा वो कितना होगा, उस रबड़ का परिमाप कितना होगा, तो कैसे निकालेंगे बताइए आप। रबड़ का परिमाप कितना हो जाएगा, तो आप बताए, आपको बताए थे कि जितना टच करेगा सर्कल पे जो टच कर रहा है, चाहे दो सर्कल के टच करे, चाहे तीन करे, चाहे चार करे, वो टोटल कितना होगा, टू पाई आर. अर्थात यहाँ से लेकर के यहाँ तक और यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो टच किया है रबड़ सर्कल को, वो आपका कितना हो जाएगा, आप बताएंगे कि वो आपका हो जाएगा टू पाई आर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू पाई आर हो जाएगा। अब बचा क्या, इसका लेंथ, तो ये किसके बराबर होगा, टू आर के बराबर। ये कितना होगा, टू आर के बराबर, अर्थात टू are to are कितना होगा, फोर are. अर्थात इसका क्या हो जाएगा परिमाप, two pi r plus pi r square. उसी प्रकार से अगर आपको चार वाला दे दे, उसी प्रकार से आपको चार वाला था, चार वाला आप तुरंत दिमाग में आपके पास आ गया होगा टू पाई आर प्लस आठ आर, उतना बनाने की जरूरत क्या है, है कि नहीं। देखिए ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। इसको बाहर से अगर हम रबड़ से बांध देते हैं तो कैसे बनेगा, इस तरह बनेगा, कुछ इस तरह बनेगा, इस तरह ही बनेगा। अर्थात यहां से यहां आपका हो जाएगा टू आर, इसका कितना परिमाप हो जाएगा, तो आप बताएंगे चार सर्कल पे जो टच कर रहा है उसका तो टू पाई आर ही होगा, टू पाई आर होगा, अर्थात टू पाई आर होगा। और जो कितना हो जा रहा है, टू आर ये है, टू आर ये है, टू आर ये है, टू आर ये है और एट टू आर है, तो टोटल कितना हो जाएगा, एट are. तो यही आपका क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा। तो इस टाइप का अगर आपको क्वेश्चन पूछ दे तो आप क्या नहीं कर लेंगे, कर लेंगे कि नहीं। तो आप इजी है, बहुत इजी है, परिमाप इसका कैसे निकालेंगे, तो पहले टू पाई आर प्लस जितना, जितना टू आर होगा, अगर दो सर्कल है तो फोर आर होगा, तीन सर्कल है तो सिक्स आर होगा, चार सर्कल है तो एट आर होगा, है कि नहीं, तो अर्थात डबल होगा, दो का हो जाएगा चार, तीन का छः और चार का आठ। क्लियर है। आगे बढ़े अब हम लोग, पूरी अच्छी तरह से आपको समझ में आया होगा, यही हम उम्मीद करते हैं। और जो अपनी एनर्जी जो है आपको हंड्रेड परसेंट एनर्जी के साथ हम पढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अगर किसी को समझ में ना आए तो आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिए हैं, six seven sorry seven nine नंबर भूल गए, seven four eight eight seven, हाँ यार नंबर याद आ गया। देखिए क्या है नंबर, तो आप नंबर इस व्हाट्सअप नंबर इसमें कीजिएगा, व्हाट्सअप इस पर कीजिएगा। आपका जो है seven three seven three seven nine zero seven three two double zero, ये आपका व्हाट्सअप नंबर है। इस पर आप मैसेज कीजिएगा कि कहाँ समझ में नहीं आया, और आपको अगर ग्रुप में भी ऐड होना होगा तो इस पर आप मैसेज कर दीजिएगा, आपको हम ग्रुप में ऐड कर लेंगे, ठीक है। अपना नाम, आप कहाँ से हैं, और मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमको ग्रुप में ऐड होना है, ठीक है, तो आपको ऐड कर देंगे। उसमें लगभग 130-40 बच्चे ऑलरेडी हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम लोग आगे सीखते हैं। और आपको क्या जानना है, अगर और कुछ छूटा है क्या? चलिए हाँ, एक दो चीज़ और आपको जानना है क्या। अगर हम आपको इस तरह बोल दें कि तीन सर्कल स्पर्श करते हुए इस प्रकार से है, इस प्रकार से है, एक सर्कल इस तरह है, दूसरा सर्कल इस प्रकार से है, और तीसरा सर्कल भी आपका इसी तरह है, अर्थात तीनों सर्कल आपका इक्वल होगा, ठीक है, क्लियर है। तीनों सर्कल आपका क्या इक्वल है। अब देखिए, अब आपको क्या बोल रहे हैं कि बीच में अगर एक हम क्या बना लेते हैं, जो छोटा सा सर्कल बनता है, तो इस सर्कल का एक जो छोटा सर्कल बीच में जो बना है उसका रेडियस बताइए। आपको क्या दिया एग्जाम, मतलब आपको क्वेश्चन में क्लियर दिया रहेगा कि तीन स्पर्श जो है इस प्रकार से है, और उसके बीच में जो तीन, तीन सर्कल जो है एक दूसरे को स्पर्श करते हुए इस प्रकार से बना है, और उसके बीच में जो सर्कल बनेगा उस सर्कल का क्षेत्रफल कितना होगा, तो रेडियस कितना होगा, रेडियस बताइए। अगर रेडियस जानते हैं तो परिधि पूछे, परिमाप पूछे, सॉरी परिधि पूछे, क्षेत्रफल पूछे, कुछ भी पूछे आप निकाल लेंगे। तो कैसे इसको निकालेंगे आप बताइए, इसका हम रेडियस कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले इसको निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि सभी सर्कल अगर सेम है तो यहाँ से यहाँ रेडियस कितना होगा, आर होगा, और यहाँ से यहाँ इसका भी रेडियस आर होगा, अर्थात ये, और यहाँ भी आपका आर ही होगा। इसको और आगे बढ़ा दे तो एक त्रिभुज बन जाएगा, इस तरह की समबाहु त्रिभुज बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा। तो हम क्या कर लेते हैं कि इसको सॉल्व करने के लिए इस तरह, इस प्रकार से एक त्रिभुज बना लेते हैं, क्योंकि ये भी आर है, ये भी आर है, तो टोटल कितना होगा, टू आर होगा। ये भी आर है, ये भी आर है, तो टोटल टू आर हो गया, ये भी आर, ये भी आर, टू आर, अर्थात एक तरह से कौन त्रिभुज बन गया। तो <clears throat> आप बताएँगे कि ये जो बन गया मेरा सम समबाहु त्रिभुज बन गया, कि क्या बन गया आपका, समबाहु त्रिभुज बन गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया। आप बताइए इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, आप यहाँ से क्या कर सकते हैं? तो एक चीज आप बताइए कि क्या इसके बाहर अगर एक सर्कल हम बना दें, यहाँ से एक सर्कल हम बना दें इस प्रकार से, समझिएगा आप लोग, ठीक है, यहाँ से एक सर्कल बना दें, अर्थात क्या करते हैं, बाह्य वृत्त बना दें, जिसको हम लोग बोलते हैं परिवृत्त। अर्थात त्रिभुज के बाहर अगर एक वृत्त बनाते हैं उसको क्या बोलते हैं, परिवृत्त। याद है कि नहीं है? अर्थात इस प्रकार से अगर हम एक परिवृत्त बना दें, क्लियर है, इस प्रकार से अगर एक परिवृत्त बना दें तो इस परिवृत्त और यहां से यहां इस सेंटर मान लेते हैं कि इसका जो है ये जो छोटा सर्कल है इसका सेंटर वो है, और वो से अगर हम इसको यहां से यहां मिला दें, मिला सकते हैं कि नहीं? अर्थात ये सेंटर आपका छोटा सेंटर कितना है वो है।
कितना है? वो है। अगर वो है तो वो से ये जो जहाँ मिलाए हैं वो आपका क्या, ये जो बाहर का सर्कल है उसका भी रेडियस हो जाएगा क्या? हो जाएगा क्या? बताइए आप। आप बताएँगे हाँ हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? ये जो बाहर जो सर्कल बनाए हैं उसका रेडियस ही हो जाएगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक दूरी हो जाएगा कि नहीं? तो आपको याद है कि परिवृत्त का त्रिज्या क्या होता है? अगर कोई त्रिभुज के बाहर अगर वृत्त है तो उसका कैसे त्रिज्या निकालते हैं? तो आप बताएँगे कि उसका त्रिज्या जो होता है, आप बताए थे, आप बताए थे सेकंड फर्स्ट वीडियो में ही, जो आपका mensuration का फर्स्ट वीडियो है उसमें आपको ये बताए थे कि परिवृत्त का त्रिज्या क्या होता है। जब समबाहु त्रिभुज और उसके बाहर अगर कोई सर्कल बने हो तो उसका त्रिज्या कैसे निकालते हैं? तो आप बताएँगे रेडियस इक्वल टू क्या होता था, भुजा बट्टे रूट थ्री, <clears throat> भुजा बट्टे रूट थ्री। तो भुजा आपका कितना है, टू आर है, तो कितना हो जाएगा आप बताएँगे टू आर बट्टे रूट थ्री हो जाएगा, यही हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? टू आर बट्टे रूट थ्री हो जाएगा। अब आपको क्या जानना है कि टू आर बट्टे रूट थ्री हो जाएगा आर बराबर। अब आपको बताइए कि आर का मान यहाँ कितना आ गया, कितना आ गया, टू आर बट्टे टू आर बट्टे रूट थ्री। अगर ये यहाँ से यहाँ तक अगर आपका आ गया टू आर बट्टे रूट थ्री, तो मान लेते हैं कि ये जो छोटा सर्कल है उसका रेडियस मान लेते हैं, आप लिख लीजिए, कंफ्यूज नहीं करिएगा कि ये जो बड़ा वृत्त है, बड़ा वृत्त का रेडियस कितना है, बड़ा वृत्त का त्रिज्या, सॉरी बड़ा वृत्त का त्रिज्या कितना है, उसको कितना माने हैं, आर माने हैं, कितना माने हैं, आर माने हैं। और छोटा वृत्त का त्रिज्या आप कुछ भी मान लीजिए, ये बी सी कुछ मान लीजिए, तो छोटा वृत्त का त्रिज्या मान लेते हैं सी है, छोटा वृत्त का त्रिज्या कितना माने हैं, सी है, कितना हो गया आपका, सी है। तो आप यहाँ से छोटा वृत्त के सेंटर से यहाँ तक जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, आप बताएँगे, निकाल लिया टू आर बट्टे रूट थ्री होगा। अगर यहाँ से यहाँ टू आर बट्टे रूट थ्री है और इसका सर्कल, सॉरी इसका छोटा वृत्त का जो रेडियस है वो सी है, अगर हम इसको सी घटा दें, ये पूरा रेडियस में अगर हम सी घटा दें तो क्या, सॉरी सॉरी आर घटाइए आप, अगर टू आर घटाएँगे सी घटाएँगे तो कैसे होगा, अगर देखिए एक सेकंड, आप यहाँ से देखिए कि यहाँ से यहाँ टोटल लेंथ कितना हो गया, तो आप बताएँगे टू आर बटे रूट थ्री, लेकिन हमको फाइंड क्या करना है, इतना का लेंथ फाइंड करना है, यही ना फाइंड करना है। देखिए इसको दूसरा कलर से दिखाते हैं, आपको ये फाइंड करना है, इसका रेडियस फाइंड करना है इसका। तो अगर यहाँ से यहाँ डिस्टेंस अगर टू आर बटे रूट थ्री है और यहाँ से यहाँ डिस्टेंस मेरा आर है, तो क्या टू आर बटे रूट थ्री में अगर हम आर घटा देंगे तो क्या मेरा इसका डिस्टेंस नहीं बच जाएगा, बच जाएगा कि नहीं? आप बोलेंगे हाँ बच जाएगा। तो करिए आप भी इसको सॉल्व करिए। सॉल्व जब आप करेंगे तो ये जो छोटा वृत्त का जो रेडियस होगा, छोटा वृत्त का रेडियस जिसको हम लोग सी माने हैं का त्रिज्या, जिसको हम लोग सी माने हैं वो किसके बराबर हो जाएगा? तो आप बताएँगे सी जो है किसके बराबर हो जाएगा? तो टू आर में हम लोग क्या करेंगे, टू आर में आप क्या करेंगे, टू आर बटे रूट थ्री है, टोटल लेंथ में हम लोग कितना घटा लेंगे, आर घटा लेंगे। आर आप जब घटाएँगे तो कितना हो जाएगा, आप बताएँगे आर बट्टे हो जाएगा आपका two R two by root three minus one आपका हो जाएगा इसका रेडियस। छोटा वृत्त का रेडियस सी बराबर क्या हो जाएगा, आर इंटू टू बट्टे रूट थ्री माइनस वन आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो जब भी आपको इस तरह क्वेश्चन दे तो आप क्या बना लेंगे, एक तो आप इसको याद रख के बना सकते हैं, अगर याद नहीं रखना चाहें तो आपको तरीका पता होना चाहिए कि कैसे निकलता है। उसके एक त्रिभुज लेते हैं, उस त्रिभुज का क्या लेते हैं, परिवृत्त लेते हैं और उस परिवृत्त का त्रिज्या निकालते हैं और उस परिवृत्त के त्रिज्या में हम लोग क्या करते हैं, आर का मान घटा देते हैं, तो मेरा क्या आ जाता है, उस अंदर वाले सर्कल का रेडियस आ जाता है। अगर आपको रेडियस पता हो तो आपको क्षेत्रफल पूछे निकाल लेंगे, परिधि उस छोटा सर्कल का पूछे निकाल लेंगे। समझ में आ रहा है? आ रहा होगा, उम्मीद करते हैं आपको हंड्रेड परसेंट आ रहा होगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक अगला कॉन्सेप्ट आपका एक बच गया है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। अगला कॉन्सेप्ट क्या है, देखिएगा कि ये चार सर्कल है, चारों सर्कल जो है एक दूसरे को स्पर्श करते हुए इस प्रकार से है। चार सर्कल है, चारों सर्कल क्या है, इक्वल है और इस प्रकार से है। और इसके बीच जो बनता है जो सर्कल, इसके बीच जो बनेगा सर्कल, बताइए उस सर्कल का क्षेत्रफल कितना होगा। इसके बीच जो बनेगा सर्कल, इस तरह सर्कल बनेगा। फिगर मेरा मतलब उतना अच्छा नहीं बन रहा है, लेकिन फिर भी आप समझिएगा, भावनाओं को समझिएगा, ठीक है। उसके बाद जो है क्या बताना चाहते हैं, अब आप देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अर्थात इसका रेडियस हमको फाइंड करना है। इसका रेडियस हम मान लेते हैं कि छोटा आर मान लेते हैं, ठीक है। इसका रेडियस कितना मान लिया, छोटा आर. तो आप समझिए इसको, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले पता तो चल गया कि यहाँ से यहाँ आर है, इसका भी यहाँ से यहाँ कितना हो जाएगा, आर ही हो जाएगा, कितना हो जाएगा, आर ही हो जाएगा। यहाँ से यहाँ रेडियस कितना है, आर है, फिर यहाँ से यहाँ आपका आर हो जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ आर हो जाएगा, फिर इसका भी आर हो जाएगा। इस प्रकार से अगर हम एक सर्कल आपका अगर बन जाएगा, देखिए यहाँ से यहाँ आर है, यहाँ आर है, तो कितना हो जाएगा टू आर, ये भी टू आर, ये भी टू आर, ये भी टू आर, तो आपका क्या बन गया, एक सर्क वर्ग बन गया, सॉरी सर्कल नहीं, आपका एक स्क्वायर बन गया जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ग, वर्ग आपका बन गया। अब देखिए यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसको इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, अगर आप देखेंगे कि अगर यहाँ से यहाँ अगर हम विकर्ण ले लें, यहाँ से यहाँ डायरेक्ट वर्ग का विकर्ण, वर्ग का अगर हम विकर्ण ले लेते हैं तो इसको हम मान, इसका मान हम निकाल सकते हैं। अगर इसका मान कितना होगा आप बताइए, इसका साइड कितना है, टू आर है, टू आर है कि नहीं, सभी का साइड टू आर और टू आर हो जाएगा। अर्थात आप देखेंगे अगर ये टू आर है तो आप बताइए अगर वृत्त का, सॉरी वर्ग का, वर्ग का साइड अगर आर है, नहीं तो ये है कुछ भी है, अगर सपोज that मानते हैं कि ये आपका वर्ग है, इस वर्ग का साइड अगर आर है तो बताइए इसका विकर्ण कितना होगा? Two root R, root two R होता है, होता है कि नहीं? आर है, आर है तो रूट टू आर होगा, अर्थात ये किसके बराबर हो जाएगा? रूट टू आर के बराबर हो जाएगा। तो रूट टू आर का कितना मान हो जाएगा आप बताइए, रूट टू का कितना मान हो जाएगा? तो आप बताएँगे कि ये जो नाम इसका ले लीजिए कि यहाँ मान लेते हैं ये, इसको बी, इसको सी, इसको डी, तो क्या बी डी का मान कितना आ जाएगा? तो आप बताएँगे बी डी का मान हो जाएगा root two into R. R कितना है इसका? Root two into R. R कितना है? सॉरी, रूट टू इंटू भुजा, तो भुजा आपका कितना है? टू आर है, यही ना। अगर ये भुजा है, ये भुजा है, तो ये कितना होता है? रूट टू इंटू भुजा, तो रूट टू इंटू भुजा, भुजा कितना है आपका? टू आर. इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो टू रूट टू आर हो गया। यहाँ तक क्लियर है? टू रूट टू आर हो गया। अब देखिए कि अगर यहाँ से यहाँ तक मान कितना है आप बताएँगे आर होगा, यहाँ से यहाँ मान कितना है आर होगा। अगर टोटल मान आपका टू रूट टू आर है और यहाँ से यहाँ अगर हम इसको घटा दें तो क्या ये छोटा वृत्त का आपका व्यास नहीं निकल जाएगा? निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा? आप बोलेंगे हाँ निकल जाएगा। तो चलिए निकालिए, क्या किए कि इसका टोटल लेंथ में हम लोग टू आर घटा दिए तो ये जो है छोटा वृत्त का व्यास निकल जाएगा। तो निकालिए इसको, अगर कितना हो जाएगा छोटा वृत्त का व्यास कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे छोटा वृत्त का जो व्यास हो जाएगा वो आपका कितना हो जाएगा, टू रूट टू आर में हम लोग कितना घटा देंगे, टू आर घटा देंगे। तो आप इसको कॉमन ले लीजिए, टू आर अगर आप कॉमन ले लेते हैं, टू आर अगर कॉमन लेते हैं तो रूट टू माइनस वन बचेगा। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप बताएँगे कि ये तो व्यास हो गया, रेडियस हम पूछे थे तो रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस आपका जो हो जाएगा अर्थात त्रिज्या कितना हो जाएगा, दो से भाग कर दीजिए। आपको पता है कि व्यास का ही आधा जो होता है कि क्या होता है, मेरा त्रिज्या होता है, तो टू आर माइनस वन बट्टे टू होता है। क्लियर, टू टू से कट जाएगा, आपका त्रिज्या कितना बचेगा, R under root two minus one बट्टे टू हो जाएगा। क्लियर है, ये आपका क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा राइट फॉर्मूला, ये आपका हो जाएगा फॉर्मूला। ठीक है, क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर आपका कट गया, टू नहीं स्क्वायर नहीं था, टू टू वहां कटा है। ठीक है, तो आपको यहाँ कंफ्यूज नहीं करना है। तो कितना हो जाएगा त्रिज्या, इसको आर माने तो इसको आप कुछ और मान लीजिए, मान लीजिए बी मान लीजिए। ठीक है, अर्थात इसका त्रिज्या हम लोग बी माने हैं, आर आर दोनों मानेंगे थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा, तो इसको आप क्या कर लीजिए, इसका त्रिज्या आप बी मान लीजिए, यहाँ जो आर लिखे हैं उसको बी कर लीजिए। क्लियर है, ताकि आप कंफ्यूज ना करें। इसको हम बी माने, इसका जो त्रिज्या है बी, अर्थात बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये छोटा वृत्त का त्रिज्या कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, कितना है R root two minus one बट्टे टू, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। अब आपका जो है सॉरी टू तो आपका कट ही गया था ना, टू टू आपका कट गया था, तो बचा कितना आपका, केवल और केवल इतना ही बचा। तो इसको आप मिटा लीजिए, ये आपका नहीं होगा क्योंकि टू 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 तो यहाँ कट ही गया। तो आपका बी के बराबर क्या हो जाएगा, तो आप बताएंगे बी के बराबर आपका हो जाएगा, यही बचेगा केवल, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो है हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। अगर कुछ समझ में नहीं आया होगा तो आप जो है जो नंबर दिए हैं उसमें आप ज़रूर आप मैसेज कीजिएगा, आपको फिर भी समझाने की हम पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए हम जो है टू डी जो है पूरी कंप्लीट आपको पढ़ा दिए हैं, इसका क्वेश्चन सिर्फ बचा है तो क्वेश्चन भी हम आपको करा देंगे। अगर आपको पसंद आता है तो आपसे बस बार बार हम एक ही चीज़ बोलते हैं कि आप शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैंने पूरी एनर्जी के साथ आपको पढ़ाया टू डी, आपको किस तरह लगा आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप कमेंट नीचे अच्छा अच्छा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, ताकि हमको भी पढ़ के जो है अच्छा लगेगा। तो आ, आपका जो है लगभग लगभग टू डी लगभग क्या पूरा कंप्लीट होगा, सिर्फ क्वेश्चन बचा है। तो आज बस हम लोग इतना ही रखते हैं, फिर हम लोग थ्री डी पढ़ेंगे। तो थ्री डी जो है आपका बचा है, थ्री डी भी हम लोग बहुत जल्द ही कंप्लीट कर लेंगे। तो आज के लिए बस हम लोग इतना ही रखते हैं। आप सभी को, आ, आप सभी को जो है ये लगभग कल से जो है वीडियो आपको मिलेगा, अर्थात रिकॉर्ड जो लगभग सात आठ दिन लगातार रिकॉर्ड किए, मतलब बहुत इसमें हमको जो है मेहनत करना पड़ा है, रिकॉर्ड करने में थोड़ा लगता है मेहनत, ठीक है। लाइव में क्या होता है कि डायरेक्ट पढ़ाते जाइए पढ़ाते जाइए, लेकिन यहाँ रिकॉर्ड करने में कोई रहता नहीं है, फिर पूरा रूम खाली है, फिर भी रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो ठीक है। तो आप लोग के लिए बस इतना कर रहे हैं। तो आप लोग को बस एक ही चीज़ बोलते हैं कि आप लोग जो है इसको शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस हम लोग इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.